मित्रों जय माता दी। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, साल 2022 में नाग पंचमी कब है, पूजा विधि क्या है और पूजा सामग्री क्या है, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन नाग पंचमी से जुड़ी संपूर्ण जानकारी जानने से पहले अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, नाग पंचमी का त्यौहार श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को मनाया जाता है। आज के दिन नागों की पूजा की जाती है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार सर्पों को पौराणिक काल से ही देवता के रूप में पूजा जाता रहा है, इसलिए नाग पंचमी के दिन नाग पूजन का अत्यधिक महत्व है। नाग पंचमी के दिन नागों की पूजा करने वाले व्यक्ति को सांप के डसने का भय नहीं रहता है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन सर्पों को दूध से स्नान और पूजा करके दूध पिलाने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। यह पर्व सपेरों के लिए भी विशेष महत्व रखता है। नाग पंचमी के दिन घर के मुख्य द्वार पर नाग चित्र बनाने की परंपरा है। मान्यता है कि घर नाग की कृपा से सुरक्षित रहता है। नाग पंचमी के दिन अष्ट नागों की पूजा की जाती है। चतुर्थी के दिन एक बार भोजन करें तथा पंचमी के दिन उपवास करके शाम को भोजन करना चाहिए। पूजा करने के लिए नाग चित्र या मिट्टी से बनी सर्प की मूर्ति को लकड़ी की चौकी के ऊपर रखकर हल्दी, रोली, लाल सिंदूर, चावल और फूल चढ़ाकर नाग देवता की पूजा की जाती है। इसके बाद कच्चा दूध, घी, चीनी मिलाकर लकड़ी के पटरे पर बैठे सर्प देवता को अर्पित किया जाता है और पूजा करने के बाद सर्प देवता की आरती उतारी जाती है और किसी सपेरे को अपनी स्वेच्छा के अनुसार कुछ दक्षिणा देकर सर्प को दूध पिला सकते हैं और अंत में नाग पंचमी की कथा सुनी जाती है। मित्रों, साल 2022 में नाग पंचमी 2 अगस्त दिन मंगलवार के दिन मनाई जाएगी और इस दिन नाग पूजा करने का शुभ मुहूर्त है पाँच बजकर बयालीस मिनट से लेकर आठ बजकर चौबीस मिनट तक, यानी पूजा करने की कुल अवधि है दो घंटे इकतालीस मिनट।